जोडों में हैं दर्द तो जरूर करें ये आठ योग जोडों में दर्द एक आम समस्या है उम्र बढ़ने के साथ यह समस्या और भी बढ़ जाती है लेकिन यदि आप शुरू से ही कुछ योग करते हैं तो आपको जोडों के दर्द से राहत मिलेगी आईए उन्ही योगों के बारे में जानते हैं मालासन यदि आप नियमित रूप से मालसन का अभ्यास करते हैं तो इससे घुटनिक टकने और जांगों को मजबूती मिलती है यह आपके घुटनों में लचीलापन बढ़ाता है यह मेटाबलोजन को उत्तेजित करता है तथा पाचन तंत्र को सक्रिय करता है इसके अलावा मालासन मुद्रा में सुधार करता है धनुरासन यह आसान मुख्य रूप से बंद कंधों को खोलता है साथ ही साथ पीठ को लचीला बनाने में काम आता है गरूरासन करने से शरीर से तनावव जड़कन को दूर किया जा सकता है इसे आप थोड़ी सरलता से भी कर सकते हैं गरूरसन का नाम पक्षियों के राजा गरूर के नाम पर रखा गया है जो हिंदू पौरानिक कथाओं में भगवान विश्नु का वाहन भी है गरूरासन आपके पेरों को शितिल करता है और उन्हें लचीला बनाता है मुद्रा आपके पिंडली को मजबूत करती है और जांगों को फैलाता है यह नियूरो मस्कुला समन्वे में भी सुधार करता है आप खाली पेट गरूरासन का अभ्यास करीं आपको जरूर फाइदा मिलेगा वीरभदरासन यह आसन घुटनों को सुधरिर बनाने का काम करता है इसके अलावा जकड़े हुए कंधों को सक्रिय करने में भी सहायक रहता है वीर भद्रासन कंधों से तनाव को कम करके आपकी शरीर को संतुलन प्रदान करने का काम करता है, इस प्रकार से जोरों के दर्ध यह आसान निजात दिलाता है। विरासन आपके पैरों में ब्लड सकुलेशन को बढ़ाता है और जांगों और घुटनों को फैलाता है। यह योग आपके शरीर की मुद्रा में सुधार करता है तथा पैरों में ठकावट को दूर करता है। सेतु बंधासन खुटनों की मानस्पेशियों को मजबूत करना है तो सेतु बंधासन करना चाहिए। यह औस्टियोपरोसिस रोग में फाइदेमंद साबित होता है तथामा, स्टिष्ट को शांत रखता है और ध्यानक्षमता बढ़ाने में मदद करता है। यह आसान मानसिक तनाव को काफी हद तक कम कर देता है। सेतु बंधासन का नियमीत अभ्यास काफी फाइदेमंद है। जिनको जोडों में दर्द ना हो, वो भी इसे कर सकते हैं। मकरासन मकरासन आपके पैर की मानस्पेशियों को फैलाता है, इसलिए यह घुटने के दर्द के लिए बाम के रूप में कार्या करता है। मकरासन से शरीर और दिमाग को शांत करने में सहायता मिलती है। यह उच्छर अक्चाप को भी नियंतरित करता है। ट्रिकोनासन, टांगों, खुटनों और टिकनों को मजबूत करने के लिए ट्रिकोनासन करना चाहिए. यह युगासन साइटिका और कमर दर्द में भी राहत प्रदान करता है. इसके अलावा इस आसन के नियमित अभ्यास से खुटनों की नस्थ कमर, जंगा की संधी और नितं देखने के लिए अभी सब्सक्राइब करें हाश्मी.com चैनल और हाँ बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आप हाश्मी.com की हिल्थ संबंधी जानकारियों की वीडियो सबसे पहले देख पाएं.